Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Bearish Cycle Started, कौन से टाइम फ्रेम में, कौन से चार्ट में, इनको समझेंगे डिटेल में और बियरिश साइकिल को समझेंगे, साथ में इंतज़ार, Patience और Risk Management के बारे में बात करेंगे। Risk Management एज यूजुअल ऐसे टाइम पे आपको ज़रूर याद आएगा जब मार्केट में एक ज़बरदस्त फॉल आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे, समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। ये Nifty का आवरली चार्ट है, अभी कुछ दिन पहले भी हमने यही चर्चा करी थी। Nifty का आवरली चार्ट है, देखिए क्लियरली एक बहुत ही बेहतरीन बियरिश साइकिल में, इसको बेहतरीन क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि हमेशा आपको लॉन्ग साइड की अपॉर्चुनिटी नहीं, शॉर्ट साइड की भी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है। आज की डेट में Bearish Cycle Start हुई और एज यूजुअल जो एक्सपेक्टेड था, बहुत टाइम से एक बुलिश साइकिल में हम थे हर किसी। अब अब यहाँ पे सीखने को क्या है और आगे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे हम कहते हैं कि Nifty एक बहुत इंपॉर्टेंट एक आपके लिए इंडेक्स आ जाता है, पूरी मार्केट को रिप्रेजेंट यहाँ पे कर रहा है। पचास स्टॉक्स को आप Bank Nifty को देख सकते हो। Bank Nifty में ये Bearish साइकिल ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी थी, एच डी एफ सी के फॉल के साथ ये स्टार्ट हो चुकी थी और अभी कंटिन्यू कर रही है। और बुलिश साइकिल को अगर आप देखोगे, Bank Nifty में बुलिश साइकिल जो है वो नवंबर के बीच में Bank Nifty और Nifty दोनों में स्टार्ट हुई थी। आप क्लियरली देखिए, ये बुलिश साइकिल तेरह चौदह नवंबर को Nifty में स्टार्ट हुई थी और एक बढ़िया रैली आपको देखने को मिली थी। तो इस बीच में जब बुलिश साइकिल स्टार्ट हुई थी Nifty के अंदर और आवरली चार्ट में एक बढ़िया रैली आपने एंजॉय की होगी, पूरे के पूरे दो महीने में कहूँगा आपने ये रैली एंजॉय की होगी, नवंबर का, नवंबर से दिसंबर, दिसंबर से जनवरी। लेकिन अब ये हम बियरिश साइकिल में प्रवेश कर चुके हैं। तो बियरिश साइकिल में क्या होता है कि जब पूरी Nifty ओवरऑल मार्केट डाउन जाती है, अभी जस्ट आज स्टार्टिंग हुई है आवरली की बियरिश साइकिल छोटे टाइम फ्रेम की, तो आप देख सकते हो अप डाउन चलता है, लेकिन आवरली टाइम फ्रेम में ये सिक्सटी मिनट का टाइम फ्रेम में एक Bearish Cycle Start होती है। तो होता क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ऐसी सिचुएशन में, अब बात करते हैं सबसे पहले Risk Management की। तो जैसे ये बियरिश साइकिल पर आ रहा है, ये मान लो आपका प्राइस था कोई भी जहाँ पे स्टॉक आता है, आपको दिखता है आपका प्राइस से नीचे क्लोजिंग आपको देखने को मिल रही है। कई बार तो इस तरीके से प्राइस रिजेक्शन देखने को मिलता है, क्लोजिंग आपको दिख रहा है यार आपके आपसे नीचे जा चुकी है जो आपका स्टॉप लॉस था। तो Risk Management के थ्रू आपको ये पता है कि भैया मेरा जो एक्सपेक्टेड लॉस था वो मुझे बुक करना है, अब यहाँ पे मेरी क्लोजिंग मिल चुकी है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है Risk Management का। जनरली हम क्या करते हैं, हम उस फॉल का देखिए आज अभी ये एक ये देख रहे हो ना, अभी तो यहाँ पे तो खाली एक वो मैं कहूँगा काइंड ऑफ, ये देखिए गैप अप गैप डाउन, ये एक फॉल देखने को मिला, ये एक फॉल देखने को मिला, फिर आज जाके ये फॉल देखने को मिला, बीच में हॉल्ट की सिचुएशन आपने देखी। तो ये जो फॉल आपको देखने को मिला है, कई बार क्या होता है कि ये इनिशियल लेवल आपको आवरली में देखने को मिला है और मार्केट नीचे भी जा सकता है, लेकिन वहाँ पे जो हमने एंटिसिपेट किया, जो हमने प्लान किया है रिस्क, उसके हिसाब से निकलना सबसे बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि जो भी आपने रिस्क प्लान किया है, अगर चीज़ें वहाँ पे तक आ चुकी है तो मतलब निकलना है। अगर भाई क्लोजिंग मिल रही है आपको उसके नीचे जो आपने प्लान किया तो भाई निकलो। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है Risk Management का, क्योंकि अपना प्लान ही वो था और प्लान फेल हो गया तो निकलना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट Risk Management. और दूसरी इंपॉर्टेंट बात की बढ़िया अपॉर्चुनिटीज आपको कब मिलती है, जब मार्केट भी आपकी डायरेक्शन में होती है। तो मतलब यहाँ से मार्केट अगर आप देखोगे तो नवंबर से आपको अच्छे खासे मूव स्टार्ट हो रहे थे वहाँ पे, तो ये एक बढ़िया रैली। अब अगर अभी आप देखोगे तो अभी बियरिश में होगा तो आपको बियरिश साइड के मूव्स मिलेंगे, लेकिन ये नवंबर, ये दो महीने में बढ़िया रैली आपको देखने को मिली होगी। उससे पहले अगर जैसे मैंने आपको कहा कि जो लर्निंग का पार्ट है वो आप ये देखिए कि जब बड़ी बड़ी साइकिल स्टार्ट होती है, आप इस टाइम पे देखोगे अप्रैल अप्रैल के स्टार्टिंग में, मार्च एंड में बहुत बड़ी बड़ी रैली स्टार्ट हुई थी, Nifty पॉजिटिव आई थी। फिर यहाँ पे थोड़ा हॉल्ट आया था, एक सितंबर में बढ़िया चीज़ें चली थी। फिर तो ये छोटी छोटी साइकिल्स जो रही, ये अभी बियरिश में छोटी छोटी साइकिल्स थी कि तो क्या ये छोटी साइकिल रहेगी, लेकिन अच्छा खासा आपको अगर ये थोड़ा साइकिल मैं कहूँगा, क्योंकि पिछली वाली साइकिल एक बहुत ज़बरदस्त बुलिश साइकिल थी, आ, बहुत टाइम तक ये रही, ऑलमोस्ट दो महीना। तो उम्मीद करेंगे कि कुछ टाइम ज़्यादा फॉल ना भी हो तो वो साइडवेज, क्योंकि बजट भी है आने वाले टाइम पे, तो कई सारी चीज़ें पेंडिंग है। तो ये बियरिश साइकिल में हम ऑलरेडी प्रवेश कर चुके हैं आवरली के टाइम फ्रेम पे। देखिए आवरली के टाइम फ्रेम पे बियरिश साइकिल में, Nifty बैंक में भी और Nifty में भी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट संकेत आज मार्केट ने दिया कि अभी फिलहाल हम बियरिश साइकिल में हैं। तो अब जो भी लॉन्ग पोजीशन, जो भी अपसाइड की पोजीशन आप देखते हो तो वहाँ पे थोड़ा सा इंतजार फ्रेश पोजीशंस के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। अपॉर्चुनिटीज आती रहती हैं, साइकिल्स बियरिश से बुलिश होती है, बुलिश से बियरिश होती है, मार्केट का यही रवैया रहता है। कई बार बियरिश साइकिल बहुत टाइम ले लेती है, कई बार बुलिश साइकिल बहुत टाइम ले लेती है, तो आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती रहती है। इसलिए Risk Management मार्केट डायनेमिक है, उसके हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक और बात करेंगे, देखिए हम हमेशा साइकिल्स के बेसिस पे आपको कहते हैं कि साइकिल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको एक छोटे टाइम फ्रेम पे आप लेके जाऊंगा थोड़ा सा Nifty के आज की डेट में। ये Nifty का एक बहुत ही छोटा टाइम फ्रेम है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम। यहाँ पे हमने कॉल ऑप्शन लगा रखा है और राइट साइड में पुट ऑप्शन है। और यहाँ पे आप देखिए ये पाँच मिनट में बियरिश साइकिल स्टार्ट होती है आज की डेट में। मतलब ऑलमोस्ट अगर आप देखो तो ट्वेंटी वन फाइव फिफ्टी के आसपास आपको एक अपॉर्चुनिटी, एक साइकिल की स्टार्टिंग देखने को मिल रही है। अगर आप देखो यहाँ पे ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड का पुट का ऑप्शन देखो, क्या ज़बरदस्त रैली, नब्बे सौ के लेवल से साढ़े तीन सौ का लेवल, क्योंकि फॉल ही इतना इंटेंसिव था, है ना। और अगर कॉल की सेलिंग देखो तो फोर एटी के लेवल से कहाँ गई सीधे, ये अलग अलग देखिए, ये है ट्वेंटी वन वन हंड्रेड के आसपास कि कॉल की एक्सपेक्टेशन था, दो तीन सौ चार सौ पॉइंट नीचे जाएगा, तो देखिए कितनी ज़बरदस्त फॉल यहाँ पे देखने को मिला, कितना ज़बरदस्त राइज यहाँ पे देखने को मिला पुट साइड में। तो ये इंपॉर्टेंट, देखिए हम साइकिल्स को बड़े में ही नहीं, छोटे टाइम फ्रेम पे अगर आप इंट्राडे या फिर एक दो दिन के हिसाब से चलते हो तो पाँच मिनट पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम के साइकिल्स को जब आप देखोगे तब आप रिलेट कर सकते हो ये चीज़ें। तो इसलिए फिलहाल Nifty में आवरली चार्ट में देखोगे तो क्या बियरिश साइकिल स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन अगर आप Nifty के डेली चार्ट में देखोगे तो बड़ी लाल कैंडल जरूर बनी है। क्या ये 50 ईएमए के आसपास सपोर्ट लेगा? बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इक्कीस हज़ार ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास का रेंज है देखिए। और अगर मैं आरएसआई को दिखाऊं तो ये फिर आरएसआई 40 के इर्द गिर्द आता है। ऑल्दो अगर आप देखो जो हम बात करते हैं एमएसीडी की स्टार्टिंग की, तो ये टाइम कौन सा देखिए, ये नवंबर में स्टार्ट हुई थी जब आवरली की साइकिल स्टार्ट हुई थी, ये अपसाइड आया था जो हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये देखिए। और उसी तरीके से अप्रैल में तो पूरी डेली की बेरिश बुलिश साइकिल स्टार्ट हुई थी। डेली में हम बुलिश साइकिल में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आवरली में फिलहाल हम बेरिश साइकिल में प्रवेश कर चुके हैं। तो चलिए वीकली चार्ट पे देखते हैं, यहाँ पर कोई मोमेंटम, यहाँ तो बढ़िया थोड़ा सा कूल डाउन होते हुए देखिए कहाँ पे था आरएसआई। अगर आप वीकली चार्ट को देखोगे तो Nifty 7680 के लेवल था, तो थोड़ा कूल डाउन बनता है और वो कूल डाउन अभी इन प्रोग्रेस चल रहा है। तो अपॉर्चुनिटीज आएंगी आने वाले टाइम पे। तो फिलहाल करेक्शन इन प्रोग्रेस है, अपॉर्चुनिटीज तैयार कर रहा है ये करेक्शन। तो और अपॉर्चुनिटी मंथली चार्ट में तो हम देखिए हल्के से करेक्शन में अभी दिख रहा है कि हाँ इसी मंथ में थोड़ा सा लाल देखने को मिल रहा है। और अगर मैं कहूँ छोटे टाइम फ्रेम पे तो हम ऑलरेडी बियरिश साइकिल में प्रवेश कर चुके हैं आवरली चार्ट के। और सेम आप Nifty बैंक को देख सकते हो। Nifty बैंक के अगर डेली चार्ट को देखते हैं तो कैसी सिचुएशन है देखिए। डेली चार्ट में तो हम थोड़ा सा और अब आरएसआई को देखोगे तो हम पूरा ही पूरा गियर शिफ्ट कर चुके हैं। और आज नहीं, अगर मैं डेली चार्ट को देखूँ तो डाइवर्जेंस की सिचुएशन हमें बहुत पहले यानी कि इन लेवल से Bank Nifty में देखने को मिल रहा था जनवरी के स्टार्टिंग में ही, कोई उम्मीद नहीं थी। देखिए बिल्कुल नीचे 200 SMA के डेली चार्ट के पास आ रहा है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट 200 SMA support का काम कर सकता है देखिए फिर से। और अगर मैं वीकली चार्ट को देखूँ Bank Nifty के, तो वीकली चार्ट में भी हम एक काफ़ी पेन की सिचुएशन में अभी देखने को मिल रहा है। मोमेंटम है, मोमेंटम लूज नहीं हुआ है अभी, मोमेंटम हमारा सेंटर लाइन से ऊपर ही है। तो ये करेक्शन, और जैसे ही ये करेक्शन रिजॉल्व होती है तो HDFC bank ही इस करेक्शन को रिजॉल्व कर सकता है, क्योंकि उसी की वजह से Bank Nifty में ये पेन देखने को मिल रहा है। ज़बरदस्त फॉल HDFC एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा मैं कहूँगा मार्केट कैप वाला स्टॉक है HDFC bank. तो आप देख सकते हो क्लियरली किस तरीके से पेन क्रिएट यहाँ पे हो रहा है। तो फिलहाल दोनों हमारे छोटे टाइम फ्रेम यानी कि आवरली टाइम फ्रेम को मैं ज़्यादा छोटा नहीं कह सकता, क्योंकि दो दो तीन तीन महीने तक बुलिश साइकिल जहाँ पे स्टार्टेड हो रही है। ऑलरेडी जो Bank Nifty ने पहले साइकिल स्टार्ट की थी वो Nifty पे भी जा चुकी है अब, तो थोड़ा पेन की सिचुएशन देखने को मिल रही है। तो इसीलिए Risk Management आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो Risk Management के ऊपर ज़रूर ध्यान देना है और अपॉर्चुनिटीज़ के लिए इंतज़ार और Patience. बुलिश साइकिल स्टार्ट होते ही फिर से अपॉर्चुनिटीज़ तैयार होंगी। जो भी स्टॉक्स जहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे होंगे कहीं कहीं पे, कहीं पे एकदम डाउन जाके वापस भी आ सकते हैं, तो वो सारी सिचुएशन, सारे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उनके ऊपर ज़रूर ध्यान देना है। प्राइस एक्शन की सीरीज ऑलरेडी आपके लिए रेडी है, इनको देखिए, प्रैक्टिस जरूर कीजिए। देखिए प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, बियरिश साइकिल में भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है, तो बियरिश साइकिल से भी सीखिए। And thank you, thank you for watching the video.